हेलो फ्रेंड्स, स्वागत आपका होम TUITION चैनल पे। दोस्तों हमारी जो LUCENT COMPUTER की सीरीज चली हुई है उसमें सेकंड चैप्टर आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो आप सभी इस वीडियो को ध्यान से और पूरा देखिए, क्योंकि आपके आने वाले Haryana Police Exam, ग्राम सचिव, पटवारी, Delhi police head constable, Delhi police constable, railway, जिस भी one day exam में COMPUTER आता है उन सभी के लिए ये सीरीज रामबाण है दोस्तों। ठीक है, क्योंकि LUCENT की किताब घाघर में सागर का काम करती है। तो ये क्लास, ये वीडियो भी आपके रिवीजन के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी। हर दिन आप एक टॉपिक कंप्लीट कर रहे होंगे दोस्तों। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। क्लास शुरू करने से पहले इतना कहना चाहूँगा, चैनल को SUBSCRIBE करें, बेल आइकन को प्रेस करें और LIKE करके हमारा हौसला अफजाई जरूर करें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं सेकंड चैप्टर COMPUTER का। दोस्तों हमारा जो सेकंड चैप्टर है उसका नाम है COMPUTER का विकास, डेवलपमेंट ऑफ COMPUTER. के विभिन्न पीढ़ियों में जो अलग-अलग पीढ़ियां आई उसमें COMPUTER में क्या-क्या बदलाव आए और क्या-क्या उसमें नई टेक्नोलॉजीज को शामिल किया गया, क्या स्पीड बढ़ी, क्या-क्या नए फीचर हैं वो COMPUTER में जुड़ते चले गए, उन सभी के बारे में यहाँ पे इस चैप्टर में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो कह रहा है कि COMPUTER एक ऐसी मानव निर्मित मशीन है जिसने हमारे काम करने, रहने, खेलने इत्यादि सभी के तरीकों में परिवर्तन कर दिया। जी हाँ दोस्तों, काम करने आजकल हर काम डिजिटल होता है। ठीक है, रहने का तो हर चीज़ जो भी हम घर के सामान के लिए जो भी चीज़ करते हैं वो भी सारी चीज़ें कंप्यूटराइज हो रही हैं। ठीक है, खेलने की बात करें तो आजकल आप बच्चे देखते हैं कि ऑनलाइन ही गेम खरीदते हैं, मतलब खेलते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे क्या है कि अपनी जीवन शैली को पूरी तरह से COMPUTER ने क्या कर दिया है, बदल दिया है। इसने हमारे जीवन के हर पहलू को किसी ना किसी रूप में छुआ है। यह अविश्वसनीय आविष्कार ही क्या है दोस्तों, COMPUTER है। पिछले लगभग चार दशकों में इसने हमारे समाज के रहन सहन, काम करने के तरीके को बदल डाला है। यह लकड़ी के अबैक्स से शुरू होकर नवीनतम उच्च गति के माइक्रो प्रोसेसर में परिवर्तित हो गया है। यह लकड़ी के अबैक्स से शुरू होकर new high speed micro processor technology में परिवर्तित हो गया है दोस्तों। अब बात करते हैं COMPUTER के इतिहास की, हिस्ट्री ऑफ COMPUTER. तो सबसे पहले हम यहाँ पे बात कर रहे हैं अबैक्स की। प्राचीन समय में गणना करने के लिए अबैक्स का उपयोग किया जाता था। दोस्तों जब हम एमसीक्यू करेंगे टॉपिक के बाद तो वहां पर भी यही चीजें आपसे पूछी जाएंगी एमसीक्यू में, और यही चीजें आपके एग्जाम में आएंगी, तो ध्यान से देखिएगा क्लास को दोस्तों। प्राचीन समय में गणना करने के लिए अबैक्स का उपयोग किया जाता था। अबैक्स एक यंत्र है जिसका उपयोग अर्थमेटिक कैलकुलेशन के लिए किया जाता था। गणना तारों में पिरोए मोतियों के द्वारा किया जाता था। और अबैक्स का जो आविष्कार है वो दोस्तों कहाँ हुआ है, चीन में हुआ है। और यहाँ पे आपको अबैक्स की तस्वीर भी नजर आ रही है। अर्थमेटिक कैलकुलेशन के लिए इसका उपयोग किया जाता था और आविष्कार की बात करें तो इसका चीन में हुआ। और यह दोस्तों देखो आप तार लगे हुए हैं, ये मोती पिरोए हुए हैं, इनके माध्यम से अंक गणितीय गणना जिसे अर्थमेटिक कैलकुलेशन कहते हैं वो यहाँ पे किया जाता था। ठीक है, तो अबैक्स का आविष्कार कहाँ हुआ है दोस्तों, चीन में।
अब इसके बाद आता है पास्कल कैलकुलेटर। जी हाँ दोस्तों, इसको पास्क लाइन भी कहा जाता है। प्रथम गणना मशीन जिसे मैकेनिकल कैलकुलेटर कहा जाता है का निर्माण सन 1645 में फ्रांस के गणितज्ञ ब्लेज पास्कल ने किया था। तो भाई पास्कल कैलकुलेटर का जो आविष्कार है 1645 में फ्रांस के मैथमेटिशियन ब्लेज पास्कल ने किया था। पहला मैकेनिकल कैलकुलेटर था ये दोस्तों। उस कैलकुलेटर में इंटरलॉकिंग गियर्स का उपयोग किया गया जो जीरो से नौ संख्या को दर्शाता था। यह केवल जोड़ और घटा करने में सक्षम था, अतः इसे एडिंग मशीन भी कहा जाता था। क्योंकि ये जोड़ तो ऐड का मतलब क्या होता है दोस्तों, जोड़ करना, तो एडिंग मशीन भी इसे कहा जाता था। किसको? पास्कल कैलकुलेटर को। आविष्कार किसने किया? ब्लेज पास्कल, जो कि फ्रांस के मैथमेटिशियन थे। 1645 में पास्क लाइन या पास्क कैलकुलेटर का आविष्कार किया गया, जो पहला मैकेनिकल कैलकुलेटर था दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, फिर आया दोस्तों एनालिटिकल इंजन इंजन। ठीक है दोस्तों, तस्वीर आपको नजर आ रही है कितना बड़ा ये इंस्ट्रूमेंट होता था COMPUTER के जमाने का। ठीक है, एनालिटिकल इंजन दोस्तों। सन 1801 में जोसेफ मैरी जैक्वार्ड ने स्वचालित बुनाई मशीन ऑटोमेटेड वेविंग लूम का निर्माण किया। इसमें धातु के प्लेट को छेद कर पंच किया गया और जो कपड़े की बुनाई को नियंत्रित करने में सक्षम था। सन 1820 में एक अंग्रेज आविष्कारक चार्ल्स बेबेज ने डिफरेंस इंजन बनाया। ठीक है दोस्तों, सन 1820 में एक अंग्रेज आविष्कारक चार्ल्स बेबेज ने डिफरेंस इंजन तथा बाद में एनालिटिकल इंजीनियर बनाया दोस्तों, एनालिटिकल इंजन बनाया। चार्ल्स बेबेज के कंसेप्ट का उपयोग का कर प्रथम COMPUTER प्रोप्राइट का निर्माण किया गया। इसी कारण चार्ल्स बेबेज को COMPUTER का जन्मदाता, फादर ऑफ COMPUTER कहा जाता है। 10 साल के मेहनत के बावजूद वे पूर्णतः सफल नहीं हुए। सन 1842 में लेडी लवलेस ने एक पेपर जिसे एल एफ मेनब्रेन और ऑन the analytical engine का इटालियन से अंग्रेजी में रूपांतरण किया। उन्होंने पहला डेमोन्स्ट्रेशंस प्रोग्राम लिखा और उसके बाइनरी अर्थमेटिक के योगदान को जॉन वॉन न्यूमैन ने आधुनिक COMPUTER के विकास के लिए उपयोग किया। इसीलिए लेडी लवलेस को प्रथम प्रोग्राम, प्रोग्रामर कहा जाता है। तो दोस्तों ये पॉइंट है जो यहाँ पे, इसको हम दोबारा पढ़ते हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है EXAM के पॉइंट ऑफ व्यू से। कह रहा है कि जो एनालिटिकल इंजन है 1801 में जोसेफ मैरी जैक्वार्ड, इन्होंने एक ऑटोमेटेड वेविंग लूम जो बुनाई करने की मशीन थी वो बनाई दोस्तों। अब इसमें क्या था कि धातु की प्लेट को छेद कर, धातु की प्लेट होती थी उसमें छेद निकाल के उसमें पंच किया जाता था जो कपड़े की बुनाई को नियंत्रित करता था। अब उसके बाद क्या हुआ दोस्तों, फिर सन आया 1820, यानी लगभग 19 साल के बाद अंग्रेज आविष्कारक था चार्ल्स बेबेज ने डिफरेंस इंजन और एनालिटिकल इंजन बनाया।
चार्ल्स बेबेज के कंसेप्ट को लोगों ने पसंद किया, वैज्ञानिकों ने पसंद किया और इसी कंसेप्ट का प्रयोग करते हुए पहला COMPUTER प्रोप्राइट प्रोटोटाइप का निर्माण किया गया और इसी कारण चार्ल्स बेबेज को COMPUTER का जन्मदाता कहा जाता है, फादर ऑफ COMPUTER. अब इसके बाद एक लेडी लेवलास आती हैं जो कि प्रोग्रामर, एक प्रोग्राम बनाती हैं। ठीक है दोस्तों, एक paper L F Menbrea on the analytical engine Italian में अंग्रेजी से रूपांतरण किया दोस्तों। तो ये प्रोग्राम हुआ, तो पहला जो प्रोग्रामर माना जाता है वो लेडी लेवलेस को माना जाता है, तो यहां से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अच्छा जी, जो लेडी लेवलेस ने डिमॉन्स्ट्रेशन प्रोग्राम लिखा और उनके बाइनरी अर्थमेटिक के योगदान को जॉन वोन न्यूमैन ने आधुनिक COMPUTER के विकास के लिए उपयोग किया दोस्तों। ठीक है, तो अब आधुनिक COMPUTER की बात करेंगे, लेकिन उससे पहले एक और यहाँ पे इंस्ट्रूमेंट है, हरमैन होरलेथ और पंच कार्ड। सन 1890 के लगभग होरलेथ ने पंच कार्ड का निर्माण किया जो आज के COMPUTER कार्ड की तरह होता है। उन्होंने होरलेथ 80 कॉलम कोड और सेंसस टैबलेटिंग मशीन का भी आविष्कार किया। तो ये होता था दोस्तों पंच कार्ड, ठीक है, जिसे COMPUTER कार्ड के नाम से जाना जाता था। हरमन होरलेथ ने इसका आविष्कार किया दोस्तों। अब आता है दोस्तों 5 नंबर पॉइंट पे पहला इलेक्ट्रॉनिक COMPUTER. जी हाँ दोस्तों, प्रथम इलेक्ट्रॉनिक COMPUTER जिसे एनियक कहा जाता था, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों। प्रथम इलेक्ट्रॉनिक पॉइंट कौन, जो COMPUTER कौन सा, एनियक। एनियक की फुल फॉर्म क्या है दोस्तों, अभी हम यहां पे देखेंगे, electronic numerical integrated and calculator, electronic numerical integrated and calculator. ठीक है, डिटेल पढ़ लेते हैं। सन 1942 में हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के एच आइकन ने COMPUTER का निर्माण किया गया। यह COMPUTER मार्क वन के नाम से आज COMPUTER का प्रो, प्रोटोटाइप है, प्रोटोटाइप था दोस्तों। सन 1946 में दूसरे विश्व युद्ध के दौरान एनियक का निर्माण हुआ, जो प्रथम ऑटोमेटेड इलेक्ट्रॉनिक COMPUTER था तथा इसका निर्माण पेंसिल्वेनिया यूनिवर्सिटी के जे प्रेस्पर एकर्ट और जॉन माचली, प्रेस्पर एकर्ट और जॉन माचली, ये बहुत पूछा गया क्वेश्चन दोस्तों। Haryana Police में पीछे EXAM में 7 तारीख को जो EXAM हुआ था जो कैंसिल हो गया था, उसमें एक क्वेश्चन पूछा गया था कि जो एनियक है उसका आविष्कार किसने किया, तो भाई एकर्ट और जॉन माचली आप याद रखेंगे, 1946 के बाद हुआ। एनियक की फुल फॉर्म है electronic numerical integrated and calculator, जो कि पहला पूर्णतः इलेक्ट्रॉनिक COMPUTER था। तो यह भी आपसे पूछा जाता है कि पहला इलेक्ट्रॉनिक COMPUTER कौन सा है, एनियक। आविष्कार किसने किया, एकर्ट और जॉन माचली ने। ठीक है दोस्तों, एनियक की फुल फॉर्म क्या है दोस्तों, electronic numerical integrated and calculator. ठीक है, चलिए अब अगला जो पॉइंट है कि stored program concept, stored program concept EDSAC जिसे कहा जाता है, स्टोर्ड प्रोग्राम कंसेप्ट ईडसैक, यानी स्टोर्ड प्रोग्राम कंसेप्ट के अनुसार प्राचलन निर्देश, ऑपरेटिंग इंस्ट्रक्शन और आंकड़ा जो डाटा है जिनका प्रोसेसिंग में उपयोग हो रहा है उसे COMPUTER में स्टोर होना चाहिए और आवश्यकता प्रोग्राम, आवश्यकता अनुसार प्रोग्राम के क्रियान्वयन यानी एग्जीक्यूशन के समय रूपांतरित हो जाना चाहिए। एडजैक COMPUTER कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय में विकसित किया गया जिसमें स्टोर्ड प्रोग्राम कंसेप्ट समाहित था। यह COMPUTER में निर्देश के अनुक्रम यानी सीक्वेंस को स्टोर करने में सक्षम था और प्रथम COMPUTER प्रोग्राम के समतुल्य था। ठीक है दोस्तों, तो एडसेक में क्या हुआ दोस्तों, स्टोरेज करने का जो डाटा है उसको स्टोरेज करने का, इंस्ट्रक्शंस के अकॉर्डिंग एग्जीक्यूशन करने का जो कंसेप्ट है वो एडसेक में आया दोस्तों। ठीक है, और एडसेक का आविष्कार किसमें हुआ दोस्तों, कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में इसका विकास किया गया। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले पॉइंट पर, यूनिवैक। अगला जो है वो यूनिवैक है दोस्तों, यूनिवर्सल ऑटोमेटिक COMPUTER. यूनिवैक का मतलब क्या है दोस्तों, यूनिवर्सल ऑटोमेटिक COMPUTER. तो भाई यूनिवैक को हम इसे यूनिवर्सल ऑटोमेटिक COMPUTER भी कहते हैं। सन उन्नीस सौ इक्यावन में व्यापारिक उपयोग के लिए यह उपलब्ध प्रथम COMPUTER था दोस्तों। देखिए व्यापारिक उपयोग के लिए जो उपयोग होने वाला पहला COMPUTER था जिसको स्पेशल व्यापारिक उपयोग के लिए विकसित किया गया था वो था यूनिवैक, यूनिवर्सल ऑटोमेटिक COMPUTER. इसमें COMPUTER की पहली पीढ़ी तथा गुण समाहित थे। इसमें क्या था कि COMPUTER की फर्स्ट जनरेशन के गुण यानी करैक्टरिस्टिक थे वो इंक्लूड थे दोस्तों। और आपके सामने यहाँ यूनिवैक भी आपको नजर आ रहा है। ठीक है, अब विकास की बात करें मुख्य तथ्य है तो भाई अबैक्स जो है सबसे पहले प्राचीन काल में अर्थमेटिक कैलकुलेशन के लिए अबैक्स का प्रयोग किया जाता था जो कि चीन में विकसित हुआ। तो सन 2000 से 2003 ईस्वी पूर्व में अबैक्स का आविष्कार किया गया और ये पहला मशीनी कैलकुलेटर था। ठीक है, पहला मशीन कैलकुलेटर कौन सा था दोस्तों, अबैक्स। फिर आया पास्कलाइन या पास्कल्स, 1645 में फ्रांस के वैज्ञानिक ब्लेज पास्कल ने इसका विकास किया जो एडिंग और सब्सट्रैक्शंस में सक्षम था। फिर आया दोस्तों जैकवार्ड विविंग लूम 1801, बुनाई के पैटर्न को कंट्रोल करने के लिए धातु प्लेट पंच होल के साथ उपयोग किया जाता था, हम पढ़ चुके हैं दोस्तों। फिर आया दोस्तों वेबेज एनालिटिकल इंजन, ठीक है दोस्तों, जिसे हम एनियक भी कहते हैं, 1834 से 1871 के आसपास आया। प्रथम जनरल पर्पस COMPUTER बनाने की कोशिश, परंतु बेबेज के जीवन काल में ये संभव नहीं हो सका दोस्तों। तो ये चार्ल्स बेबेज के काल में पहला डिफरेंस इंजन और एनालिटिकल इंजन का आविष्कार किया गया। हरमन टैबलेटिंग मशीन 1887 से अठारह सौ छियानवे, डेटा को कार्ड में पंच करने और संग्रहित डाटा को सारणीकृत करने हेतु कूट और यंत्र का डिवाइस किया गया। हार्वर्ड आइकेन, जिसे मार्क वन भी कहते हैं, इलेक्ट्रोमैकेनिकल COMPUTER का निर्माण हुआ जिसमें डाटा संग्रह के लिए पंच पेपर टाइप का प्रयोग किया गया।
और फिर आता है एनियक दोस्तों 1943 से 50 के बीच में पहला संपूर्ण इलेक्ट्रॉनिक गणना यंत्र जिसमें प्रोग्राम स्थायी रूप से समाहित होता था दोस्तों। फिर हम ये पढ़ चुके हैं वॉन न्यूमैन स्टोर और प्रोग्राम कंसेप्ट 1945 से उन्नीस सौ बावन के आसपास है। COMPUTER के मेमोरी निर्देश और डेटा स्टोर करने की अवधारणा का विकास किया गया। डेटा और निर्देश को बाइनरी में कूटबद्ध करने की शुरुआत हुई। और फिर एडजैक हम पढ़ चुके हैं, व्यापारिक उद्योग के लिए विकसित किया जाने वाला पहला COMPUTER यूवे, यूनिवेक, ठीक है, यूनिवर्सल ऑटोमेटिक COMPUTER दोस्तों। तो प्रथम COMPUTER जो सूचनाओं और निर्देशों को अपने मेमोरी में संग्रहित करने में सक्षम था। और यूनिवेक की बात करें दोस्तों तो COMPUTER जो व्यावसायिक रूप से उपलब्ध था दोस्तों। अब बात करते हैं COMPUTER की पीढ़ियों की। तो दोस्तों COMPUTER की पीढ़ियों पर आगे बढ़ने से पहले इतना कहना चाहूंगा, चैनल को SUBSCRIBE करें, बेल आइकन को प्रेस करें और अगर आपको कंटेंट पसंद आ रहा है, क्लास पसंद आ रहा है तो वीडियो को LIKE जरूर करें दोस्तों। आइए दोस्तों अब COMPUTER पीढ़ी के बारे में जानते हैं कि कौन सी पीढ़ी में कौन सी टेक्नोलॉजी है। तो सबसे पहले बात करते हैं प्रथम पीढ़ी के COMPUTER. फर्स्ट जनरेशन जो COMPUTER है 1942 से 45, पहली पीढ़ी का जो ड्यूरेशन रहा है 1942 से 1955 तक रहा है। यूनिवैक फर्स्ट पहला व्यावसायिक COMPUTER था। इस मशीन का विकास फौज और वैज्ञानिक उपयोग के लिए किया गया। इसमें निर्वात ट्यूब जिसे वैक्यूम ट्यूब भी कहते हैं, तो प्रथम पीढ़ी में दोस्तों वैक्यूम ट्यूब का प्रयोग किया गया। ये पॉइंट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। पहली पीढ़ी में वैक्यूम ट्यूब का प्रयोग किया गया। ये आकार में बड़े और अधिक ऊष्मा उत्पन्न करने वाले थे। इसमें सारे निर्देश और सूचनाएं जीरो या एक के रूप में COMPUTER में संग्रहित होती। जितनी भी सूचनाएं थी, जितने भी इंस्ट्रक्शन थे, वो मात्र जीरो या एक के ही रूप में COMPUTER में संग्रहित होते थे तथा इसे मशीनी भाषा का प्रयोग किया जाता था। पहली पीढ़ी के कंप्यूटरों में मशीनी भाषा का प्रयोग किया जाता था। जी हाँ दोस्तों, मशीन लैंग्वेज का प्रयोग किया जाता था। संग्रहण के लिए, डाटा के स्टोरेज के लिए पंच कार्ड का प्रयोग किया जाता था। तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों। पहली पीढ़ी के कंप्यूटरों में वैक्यूम ट्यूब का प्रयोग किया जाता था। ये जीरो और एक के रूप में डाटा को संग्रह करते थे, मशीन लैंग्वेज का प्रयोग करते थे और डाटा को स्टोर करने के लिए पंच कार्ड का प्रयोग किया जाता था। अब पहली पीढ़ी के जो COMPUTER हैं उनमें एनियक, यूनिवैक और मार्क वन इसके उदाहरण हैं। वैक्यूम ट्यूब के उपयोग में कुछ कमियां भी थी, ठीक है। वैक्यूम ट्यूब गर्म होने में समय लगता था, था गर्म होने के बाद अत्यधिक ऊष्मा पैदा होती थी, जिसे ठंडा रखने के लिए खर्चीली एसी का यहाँ पे प्रयोग करना पड़ता था तथा अधिक मात्रा में विद्युत खर्च होती थी दोस्तों, ठीक है। बात करें दूसरी पीढ़ी की, तो दूसरी पीढ़ी यहाँ पे 1955 से 1964 के बीच में रही है। इस पीढ़ी के COMPUTER में वैक्यूम ट्यूब की जगह ट्रांजिस्टर का प्रयोग हुआ है। तो ये सवाल डायरेक्टली आपसे पूछा जाएगा कि ट्रांजिस्टर का उपयोग है वो कौन सी पीढ़ी में स्टार्ट हुआ, तो दूसरी पीढ़ी में।
COMPUTER में डाटा को निरूपित करने के लिए मैग्नेटिक कोर का प्रयोग किया गया। आंकड़ों को स्टोर करने के लिए मैग्नेटिक डिस्क तथा टेप का प्रयोग किया गया। पंच कार्ड का प्रयोग पहली पीढ़ी में, दूसरी पीढ़ी में मैग्नेटिक डिस्क या टेप का प्रयोग किया गया। मैग्नेटिक डिस्क पर आयरन ऑक्साइड की परत होती थी, इसकी गति और संग्रहण क्षमता भी तीव्र थी। इस दौरान व्यवसाय तथा उद्योग जगत COMPUTER का प्रयोग हुआ तथा नए प्रोग्रामिंग भाषा कोबोल और फोर्टन के प्रारंभिक संस्करण का विकास हुआ। तो दोस्तों जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, पहली पीढ़ी में मशीन लैंग्वेज का प्रयोग हुआ और जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है उसका आविष्कार दूसरी पीढ़ी के दौरान हुआ 1955 से 1964 के बीच में। और दूसरी पीढ़ी में वैक्यूम ट्यूब की जगह ट्रांजिस्टर ने स्थान ले लिया दोस्तों। और डाटा को स्टोर करने के लिए पंच कार्ड की जगह मैग्नेटिक डिस्क का प्रयोग, जो कि आयरन ऑक्साइड की परत होती है, इस पर उसका प्रयोग किया जाने लगा दोस्तों। बात करते हैं तीसरी पीढ़ी की, तो इलेक्ट्रॉनिक्स में निरंतर टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट से COMPUTER के आकार में कमी तथा तीव्र गति से कार्य करने की क्षमता का विकास हुआ। तीसरी पीढ़ी के COMPUTER में ट्रांजिस्टर के जगह पर आईसी चिप, इंटीग्रेटेड चिप का प्रयोग हुआ दोस्तों। तो कई बार आईसी की फुल फॉर्म भी पूछ ली जाती है, जिसका मतलब है इंटीग्रेटेड सर्किट दोस्तों, जिसका विकास जे एल जे एस किल्विन। तो आपसे यह भी पूछा जा सकता है कि जो इंटीग्रेटेड सर्किट है, आईसी चिप जिसको कहते हैं, उसका आविष्कार किसने किया, विकास किसने किया, तो जे एस किल्वी दोस्तों। आरंभ में L S I large scale integration का प्रयोग किया गया, जिसमें एक सिलिकॉन पर चिप पर बड़ी मात्रा में आईसी इंटीग्रेटेड सर्किट या ट्रांजिस्टर का प्रयोग किया गया। रैम का प्रयोग होने से मैग्नेटिक टेप तथा डिस्क के संभरण क्षमता में वृद्धि हुई। लोगों द्वारा प्रयुक्त COMPUTER में टाइम शेयरिंग का विकास हुआ, जिसके द्वारा एक से अधिक यूजर एक साथ COMPUTER के संसाधन का उपयोग कर सकते थे। हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर अलग-अलग मिलना आरंभ हुआ ताकि यूजर अपनी आवश्यकता अनुसार सॉफ्टवेयर ले सके दोस्तों। मेन रूप से COMPUTER के विकास का जो नया दौर स्टार्ट होता है दोस्तों, वो है COMPUTER की तीसरी पीढ़ी, क्योंकि यहाँ पे मैग्नेटिक टेप या कार्ड की जगह या आप सकते दूसरी पीढ़ी में जो ट्रांजिस्टर आया था उसकी जगह यहाँ पे आईसी चिप जो बहुत ही छोटी होती है, ठीक है, आकार में छोटी, स्पीड इसकी बहुत ज़्यादा, ठीक है, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की जगह यहाँ पे लार्ज स्केल इंटीग्रेशन का प्रयोग किया गया दोस्तों। और जो आईसी चिप है उसका आविष्कार दोस्तों जेएस किल्बी के द्वारा किया गया। हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर अलग-अलग कर दिए गए, ठीक है भाई, जिसको हार्डवेयर चाहिए वो हार्डवेयर लेके जाइए, जिसको सॉफ्टवेयर अपडेट करवाना है दूसरा चाहिए तो, यानी यूजर के अकॉर्डिंग हार्डवेयर सॉफ्टवेयर को अलग-अलग कर दिया गया, ठीक है दोस्तों। तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है तीसरी पीढ़ी। बात करते हैं चौथी पीढ़ी की, तो भाई चौथी पीढ़ी है 1975 से अब तक चली हुई है।
चौथी पीढ़ी के COMPUTER में एल एस I C की जगह, जो हमने तीसरी पीढ़ी में एल एस I देखा था उसकी जगह V L S I very large scale integration तथा U L S I ultra large scale integration. दोस्तों ये फुल फॉर्म है, इसको भी आप ध्यान से देखें। वी एल एस I का मतलब है वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशन और यू एल एस I का मतलब है अल्ट्रा लार्ज स्केल इंटीग्रेशन का प्रयोग हुआ। ठीक है दोस्तों, जिसमें एक चिप से लगभग लाखों चीजों को संग्रहित किया जा सकता था। वी एल एस I तकनीक के उपयोग से माइक्रो प्रोसेसर का निर्माण हुआ। तो ये डायरेक्टली आपसे पूछा जाता है कि माइक्रो प्रोसेसर है वो कौन सी पीढ़ी में आया, तो ये आया दोस्तों चौथी पीढ़ी में। आईसी चिप है वो तीसरी पीढ़ी में आई, ट्रांजिस्टर दूसरी पीढ़ी में आया, वैक्यूम ट्यूब पहली पीढ़ी में प्रयोग किया जाता था। पहली पीढ़ी में पंच कार्ड का प्रयोग किया गया, दूसरी पीढ़ी में टैप कार्ड का प्रयोग किया गया, तीसरी पीढ़ी में आईसी चिप पर ही स्टोर कर दिया गया डाटा, और चौथी पीढ़ी में डाटा को स्टोर करने के लिए यहाँ पे रैम और रोम का विकास कर दिया गया दोस्तों। ठीक है, तो माइक्रो प्रोसेसर चौथी पीढ़ी में आया। ठीक है, जिससे COMPUTER के आकार और कमी में, आकार में कमी हुई और क्षमता में क्या हुई दोस्तों, वृद्धि हुई। माइक्रो प्रोसेसर का उपयोग न केवल COMPUTER में बल्कि बहुत सारे उत्पादों में किया जाता है, जैसे वाहनों, सिलाई machine, microwave oven, electronic game इत्यादि में। मैग्नेटिक डिस्क तथा टेप के स्थान पर सेमीकंडक्टर मेमोरी का उपयोग होने लगा। ठीक है दोस्तों, रैम की क्षमता में वृद्धि से समय की बचत हुई और कार्य अत्यंत तीव्र गति से होने लगा। इस दौरान G U I graphical user interface, mouse तथा हैंड होल्ड डिवाइस के विकास से COMPUTER का उपयोग करना अत्यंत सरल हो गया। M S DOS, M S Windows तथा Apple Mac O S operating system तथा सी भाषा लैंग्वेज का विकास हुआ। तो जो सी लैंग्वेज है उसका विकास भी चौथी पीढ़ी में हुआ। M S DOS, M S Window का विकास भी चौथी पीढ़ी में हुआ। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों। उच्च स्तरीय भाषा, हाई लेवल लैंग्वेज का मानकीकरण, स्टैंडर्डाइजेशन किया गया ताकि प्रोग्राम या सॉफ्टवेयर सभी कंप्यूटरों में चलाया जा सके, यानी प्लेटफॉर्म डिपेंडेंट ना हो दोस्तों। ये सभी छोटे तथा तीव्र गति वाले जो कंप्यूटरों को एक दूसरे से जोड़कर नेटवर्क का निर्माण किया जा सका, जो आगे चलकर इंटर के, इंटरनेट के विकास में सहायक हुआ दोस्तों। अब बात करते हैं जो वर्तमान में जो पीढ़ी चली हुई है वो कौन सी है दोस्तों, पांचवी पीढ़ी है। ठीक है, फिफ्थ जनरेशन है COMPUTER की दोस्तों। पांचवी पीढ़ी के COMPUTER में वी एल एस I के स्थान पे U L S I ultra large scale integration का प्रयोग हुआ दोस्तों, और एक चिप पर करोड़ों कैलकुलेशन करना संभव हो पाया। स्टोरेज के लिए सीडी जिसे कंपैक्ट डिस्क का विकास हुआ, इंटरनेट, ईमेल, डब्ल्यू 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 का विकास हुआ, बहुत छोटे और तीव्र गति से कार्य करने वाले COMPUTER का विकास हुआ, प्रोग्रामिंग की जटिलता कम हो गई, कृत्रिम ज्ञान क्षमता जिसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है वो कौन सी पीढ़ी में आया दोस्तों, तो ये पांचवी पीढ़ी यानी वर्तमान को विकसित करने की कोशिश की गई तथा परिस्थिति के अनुसार COMPUTER निर्णय ले सके।
पोर्टेबल पीसी जिसे आप एक स्थान से दूसरे स्थान पर लेके जा सकते हो, जैसे लैपटॉप है हमारा, टैबलेट है, और डेस्कटॉप पीसी ने COMPUTER के क्षेत्र में क्रांति ला दी यहाँ पे, और इसका उपयोग जीवन के हर क्षेत्र में होने लगा दोस्तों। ठीक है, तो पांचों पीढ़ियां हमने यहाँ पे पढ़ ली हैं। अब शॉर्टेज में इनको दोबारा से एक बार समरी के रूप में देखेंगे कि पहली पीढ़ी, दूसरी पीढ़ी, यानी यहाँ पे क्या-क्या विशेषताएं थी। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं प्रथम पीढ़ी की। तो इलेक्ट्रॉनिक सर्किट में वैक्यूम ट्यूब का उपयोग यहाँ पे हुआ, जिसे निर्वात ट्यूब हिंदी में कहते हैं दोस्तों। प्राइमरी इंटरनल स्टोरेज के रूप में मैग्नेटिक ड्रम, जिसे पंच कार्ड भी कहा जाता था, इनका प्रयोग किया गया। भंडारण क्षमता क्या थी दोस्तों? सीमित थी। स्पीड क्या थी? कम थी। निम्न स्तरीय जो लो लेवल की जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज थी, मशीन भाषा, मशीन लैंग्वेज का यहाँ पे और असेंबली लैंग्वेज का यहाँ पे प्रयोग होता था। ताप नियंत्रण के लिए यहाँ पे हमने पढ़ चुके हैं कि एसी का प्रयोग करना पड़ता था। उपयोग क्या था दोस्तों? पेरोल प्रोसेसिंग और रिकॉर्ड रखने के लिए। उदाहरण क्या है पहली पीढ़ी के? आईबीएम 650, यूनिवैक और एनिएक, ये प्रथम पीढ़ी के COMPUTER हैं दोस्तों। बात करते हैं दूसरी पीढ़ी में तो ट्रांजिस्टर ने स्थान ले लिया था, हम पढ़ चुके हैं। प्राइमरी स्टोरेज के जो है ना पंच कार्ड की जगह मैग्नेटिक टेप में इसका यहाँ पे स्थान ले लिया था। हाई भाषा कोबोल और फोर्ट्रान का विकास हुआ, स्पीड में इंक्रीजिंग हुई और भंडारण क्षमता में भी देखो जैसे जैसे पीढ़ी आगे बढ़ेंगी तो स्पीड और भंडारण क्षमता अपने आप बढ़ती चली जाएगी दोस्तों। तो ये आपको याद करने की आवश्यकता नहीं है, आपका जो यहाँ पे मेन पॉइंट है वो ये है दोस्तों, ठीक है, कि ट्रांजिस्टर का उपयोग है वो दूसरी पीढ़ी में स्टार्ट हुआ। और दोस्तों पंच कार्ड की जगह यहाँ पे मैग्नेटिक कोर का प्रयोग किया जाने वाला, ये दो पॉइंट आपके लिए यहाँ पे जरूरी हैं। और जो तीसरा है थोड़े से एग्जाम्पल, जैसे आईबीएम 1401 है, हनीवेल 200 है और सीडीसी 1604 है, वो दूसरी पीढ़ी के यहाँ पे COMPUTER हैं दोस्तों। उपयोग की बात करें तो बिलिंग, पेरोल प्रोसेसिंग और इन्वेंट्री फाइल का अपडेशन करने के लिए। तीसरी पीढ़ी में हम जानते हैं आईसी चिप यहाँ पे आ चुकी थी, जिसका फुल फॉर्म है इंटीग्रेटेड चिप दोस्तों। चुंबकीय कोर और सॉलिड स्टेट मुख्य भंडारण के रूप में यहाँ पे प्रयोग किया जाने वाला। स्पीड यहाँ पे बढ़ जाएगी, हाई लेवल लैंग्वेज यहाँ पे आ जाएगी, प्रोसेसिंग और टाइम शेयरिंग यहाँ पे स्टार्ट हो गया था तीसरी पीढ़ी में दोस्तों। इनपुट आउटपुट को नियंत्रित करने के लिए सॉफ्टवेयर यहाँ पे उपलब्ध हो चुके थे, यूजर के अकॉर्डिंग हार्डवेयर सॉफ्टवेयर अलग-अलग किए जा चुके थे। उपयोग क्या है दोस्तों तीसरी पीढ़ी कंप्यूटरों को? Airline reservation system, credit card billing और मार्केट फोरकास्टिंग में दोस्तों, कि भाई बारिश कब होने वाली है या शेयर मार्केट बढ़ेगा घटेगा, इस प्रकार की जो चीजें हैं वो तीसरी पीढ़ी के कंप्यूटरों द्वारा किया जाता था। उदाहरण है आईबीएम सिस्टम 360, एनसीआर 395 और बोरो बी पैंसठ सौ दोस्तों।
चौथी पीढ़ी में हम सभी जानते हैं माइक्रो प्रोसेसर आ चुका था, स्पीड बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी थी। स्पीड के साथ साथ दोस्तों स्टोरेज क्षमता में विकास हुआ। तो यहाँ पे VLSI तथा ULSI का उपयोग स्टार्ट हो गया था दोस्तों। भिन्न भिन्न हार्डवेयर निर्माता के यंत्र बीच एक अनुकूलता ताकि उपभोक्ता किसी एक विक्रेता से न बंधा रहे। मिनी COMPUTER के उपयोग में वृद्धि दोस्तों, जैसे ही यहाँ पे माइक्रो प्रोसेसर आया, छोटे छोटे कंप्यूटरों का बहुत बड़ी संख्या में निर्माण स्टार्ट हुआ और इन्होंने COMPUTER के युग में एक नई क्रांति ला दी दोस्तों। ठीक है, माइक्रो प्रोसेसर और मिनी COMPUTER का जो है प्रारंभ हो गया था। तो यहाँ पे उपयोग की बात करें, इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफर, व्यावसायिक उत्पादन और व्यक्तिगत उपयोग के लिए। उदाहरण की बात करें तो IBM PC XT और एप्पल सेकंड। पांचवी पीढ़ी जो वर्तमान में चली हुई है, ऑप्टिल ऑप्टिकल डिस्क और भंडारण क्षमता में वृद्धि। लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, पांचवी पीढ़ी में इंट्रोड्यूस की गई दोस्तों। उपयोग की बात करें दोस्तों, इंटरनेट मल्टीमीडिया का उपयोग करने में यहाँ पे इंटरनेट, ईमेल और डब्ल्यू डब्ल्यू का विकास हुआ पांचवी पीढ़ी में दोस्तों। उदाहरण आपको दे रखे हैं IBM notebook, Pentium PC और सुपर COMPUTER आदि। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पे COMPUTER की कैटेगरीज हैं, एक है स्पेशल पर्पज COMPUTER और एक है जनरल पर्पज COMPUTER दोस्तों। तो बात करें स्पेशल पर्पज COMPUTER की, तो स्पेशल पर्पज COMPUTER का उपयोग किसी एक निश्चित और विशेष तरीके की कठिनाई को दूर करने के लिए किया जाता था। भाई स्पेशल का मतलब कोई विशेष चीज होगी, स्पेशल चीज होगी, केवल उसी के लिए जो COMPUTER का विकास होता है वो स्पेशल पर्पज COMPUTER कहलाते हैं। किसी विशेष उपयोग के लिए ऐसे सिस्टम अत्यधिक प्रभावित होते हैं, जैसे स्वचालित ट्रैफिक कंट्रोल होता है, वो सिस्टम है स्पेशल पर्पज COMPUTER के द्वारा किया जाता है। उनमें एक ही काम होता है दोस्तों, ट्रैफिक कंट्रोल। स्वचालित एयरक्राफ्ट लैंडिंग जो सिस्टम है भाई, जो एयरक्राफ्ट आते हैं, हवाई जहाज आते हैं, उनका जो कंट्रोल है वो ऑटोमेटिक होता है, तो वो भी एक सिस्टम के तहत होता है और उसमें स्पेशल पर्पज COMPUTER लगाए जाते हैं। दूसरा है जनरल पर्पज COMPUTER, ये किसी विशेष कार्य के लिए निर्मित नहीं होते हैं, ये एक से अधिक कठिनाइयों को दूर करने में सक्षम होते हैं। इनमें थोड़ा बहुत प्रोग्राम और निर्देश में परिवर्तन करके भिन्न भिन्न कार्य संपादित किए जा सकते हैं। इनका उपयोग साधारणतः अकाउंटिंग से लेकर जटिल सिमुलेशन द्वारा पूर्व फोरकास्टिंग में किया जाता है दोस्तों। ठीक है, अब देखिए कार्य पद्धति के आधार पर वर्गीकरण। भाई जो क्लासिफिकेशन ऑन वर्किंग सिस्टम, कौन सा COMPUTER कैसा काम करेगा उसके आधार पर यहाँ पे कैटेगराइज किया गया है। पहला है डिजिटल COMPUTER. डिजिटल COMPUTER में डाटा को इलेक्ट्रिक पल्स के रूप में निरूपित किया जाता है। इलेक्ट्रिक पल्स के रूप में डाटा को निरूपित किया जाता है डिजिटल COMPUTER में, जिसकी गणना जीरो या एक के रूप में निरूपित की जाती है। इसका एक अच्छा उदाहरण है डिजिटल घड़ी।
जिसकी तीव्र गति अधिक होती है तथा करोड़ों गणनाएं प्रति सेकंड कर सकता है। आधुनिक डिजिटल COMPUTER में बाइनरी सिस्टम का प्रयोग होता है। आधुनिक डिजिटल COMPUTER में दोस्तों किस सिस्टम का प्रयोग होता है? बाइनरी सिस्टम का प्रयोग होता है। फिर दूसरी जो टाइप है वर्किंग के आधार पे एनालॉग COMPUTER. अभी हमने डिजिटल देखा, फिर एनालॉग। तो इसमें विद्युत के एनालॉग रूप का प्रयोग किया जाता है। इसमें जो स्पीड है वो थोड़ी कम होती है। वोल्ट मीटर, बैरोमीटर आदि इसके एनालॉग COMPUTER के क्या है, उदाहरण है दोस्तों। फिर आता है दोस्तों हाइब्रिड COMPUTER. यह डिजिटल तथा एनालॉग का मिश्रित है। इसमें इनपुट तथा आउटपुट एनालॉग रूप में होता है, परंतु प्रोसेसिंग डिजिटल रूप में होता है। इनपुट और आउटपुट है वो एनालॉग के रूप में होता है, लेकिन प्रोसेसिंग है वो डिजिटली होती है। इनमें एनालॉग से डिजिटल कन्वर्टर एडीसी तथा डिजिटल से एनालॉग कन्वर्टर डीएसी का उपयोग किया जाता है। तो ये यहाँ पे इसका डायग्राम दे रखा है, इनपुट, एडीसी, सीपीयू और डीएसी और फिर आउटपुट। हाइब्रिड COMPUTER की यहाँ पे हम बात कर रहे हैं। अगला जो यहाँ पे पॉइंट है, अब आता है आय मतलब क्लासिफिकेशन ऑन साइज, आकार के बाद भाई साइज के अकॉर्डिंग जो COMPUTER अलग अलग होते हैं वो कौन कौन से होते हैं। मैन फ्रेम COMPUTER, इन मशीनों की विशेषता वृहत आंतरिक समृद्धि संग्रहण क्षमता, यानी जो मैन फ्रेम COMPUTER होता है उसमें स्टोरेज की क्षमता क्या होती है दोस्तों, बहुत ज्यादा होती है, तथा सॉफ्टवेयर और पेरिफेरल यंत्रों को वृहत रूप से जोड़ा जाना है। इसके कार्य करने की क्षमता और गति बहुत ज़्यादा स्पीड होती है। इस सिस्टम पर एक साथ एक से अधिक लोग विभिन्न कार्य कर सकते हैं, अलग-अलग काम कर सकते हैं दोस्तों। इसमें एक मल्टी, इसमें मल्टिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम का निर्माण बेल प्रयोगशाला में किया गया था। उपयोग की बात करें तो बैंकिंग सेक्टर में, अनुसंधान में, रक्षा, अंतरिक्ष आदि में मैन फ्रेम COMPUTER का प्रयोग किया जाता है दोस्तों। ठीक है, तो ये सवाल भी आपसे पूछा जाता है कि बैंकिंग सेक्टर, अनुसंधान, रक्षा या अंतरिक्ष में किस प्रकार के COMPUTER प्रयोग होते हैं, तो दोस्तों मैन फ्रेम COMPUTER का प्रयोग किया जाता है दोस्तों। उदाहरण की बात करें तो आईबीएम 370, आईबीएम 390 और यूनिवैक 110 दोस्तों। फिर इसके बाद आता है दोस्तों मिनी COMPUTER. ये आकार में मैन फ्रेम COMPUTER से काफी छोटे होते हैं, इसकी संग्रहण क्षमता और गति अधिक होती है। इस पर एक साथ कई लोग काम कर सकते हैं। अस्सी तीन सौ छियासी सुपर चिप का प्रयोग इसमें करने पर सुपर मिनी COMPUTER में बदल जाता है। उपयोग कंपनी, यात्रियों का आरक्षण रेलवे का करते हैं जैसे अनुसंधान आदि में। उदाहरण की बात करें तो A S four, bull H N, D P S और ये दे रखा है दोस्तों एच पी नौ हज़ार और आर I S C छः हज़ार दोस्तों। माइक्रो COMPUTER की बात करें तो माइक्रो COMPUTER में प्रोसेसर के रूप में माइक्रो प्रोसेसर का प्रयोग होता है दोस्तों। इसमें इनपुट के लिए कीबोर्ड और आउटपुट देखने के लिए मॉनिटर का प्रयोग किया जाता है। इसकी क्षमता एक लाख गणनाएं प्रति सेकंड होती है। उपयोग की बात करें तो बिजनेस के तौर पर, घरों में, मनोरंजन में, चिकित्सा क्षेत्र में एप्पल, मैक, आईमैक और आईबीएम इसके क्या हैं दोस्तों, उदाहरण हैं। फिर आता है दोस्तों पर्सनल COMPUTER.
तो पर्सनल COMPUTER आकार में बहुत छोटे होते हैं। यह माइक्रो COMPUTER का ही एक रूप है। इस पर एक समय एक ही यूजर काम कर सकता है। इसका ऑपरेटिंग सिस्टम एक साथ कई कार्य कर सकता है। इसे इंटरनेट से भी जोड़ सकते हैं। भारत में निर्मित पहला जो COMPUTER था, जो प्रथम COMPUTER था, उसका नाम था सिद्धार्थ। पैकमैन नामक प्रसिद्ध COMPUTER खेल के निर्मित हुआ। दोस्तों ये इंपॉर्टेंट यहाँ पे पॉइंट है। भारत में निर्मित पहला जो COMPUTER है वो सिद्धार्थ है, जबकि स्पेशल खेल के लिए, गेम के लिए बनाया गया जो COMPUTER है वो क्या है दोस्तों, पैकमैन है। उपयोग दे रखा है घर में, व्यावसायिक रूप में, मनोरंजन, आंकड़ों के संग्रहण इत्यादि में दोस्तों। उदाहरण है लेनोवो एचपी आदि जो हम यूज करते हैं फिलहाल। फिर आता है दोस्तों लैपटॉप। तो लैपटॉप यह पीसी की तरह ही कार्य करता है, परंतु आकार में पीसी से भी छोटा और कहीं भी ले जाने योग्य होता है। सीपीयू, मॉनिटर, कीबोर्ड, माउस तथा अन्य डिवाइस में संयुक्त होते हैं। यह बैटरी से भी कार्य करता है, अतः इसे कहीं भी इसको ले जाकर इसका उपयोग किया जा सकता है। वाईफाई की सहायता से इंटरनेट का भी उपयोग किया जा सकता है। उदाहरण की बात करें तो आईबीएम, कैमोक, एप्पल, लेनोवो आदि के कंपनियों के लैपटॉप आप देखते हैं। एचपी का भी आता है दोस्तों, एलजी का भी लैपटॉप आते हैं। फिर आप दोस्तों पाम टॉप। पाम टॉप आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है, इस प्रकार का होता है पाम टॉप, जो लैपटॉप से भी छोटा होता है। यह आकार में बहुत छोटा होता है, जिसे हथेली पर रखकर उपयोग किया जा सकता है। इसमें इनपुट ध्वनि के रूप में उपयोग किया जाता है, इसे पीडीए भी कहा जाता है दोस्तों, ठीक है। फिर आता है दोस्तों सुपर COMPUTER. सुपर COMPUTER एक COMPUTER है जिसकी संग्रहण क्षमता तथा तीव्र गति अधिक होती है। यह अपनी पीढ़ी के दूसरों कंप्यूटरों की तुलना में ज्यादा स्पीड होते हैं। इनमें इनमें हजारों माइक्रो प्रोसेसर लगे होते हैं। अब तक का सबसे शक्तिशाली COMPUTER है दोस्तों, ठीक है। यानी जो सुपर COMPUTER है वो अब तक का COMPUTER के जनरेशन में सबसे शक्तिशाली COMPUTER है। विश्व का पहला सुपर COMPUTER 1964 में सीडीसी छियासठ सौ था। तो भाई विश्व का पहला सुपर COMPUTER कौन सा था? सीडीसी छियासठ सौ। और 1976 में आया क्रे वन जे क्रेस रिसर्च कंपनी द्वारा विकसित किया गया। यह इतिहास में सबसे सफल सुपर COMPUTER था। तो यहां पे दो पॉइंट हैं, पहला सुपर COMPUTER सीडीसी छियासठ सौ, पहला सफल सुपर COMPUTER क्रे वन। दोस्तों भारत का पहला सुपर COMPUTER परम सी डेक द्वारा उन्नीस सौ इक्यानवे में विकसित किया गया। वर्तमान प्रोसेसिंग क्षमता विशेषतः गणना की गति में सुपर COMPUTER सबसे आगे हैं। इसमें मल्टी प्रोसेसिंग तथा समानांतर प्रोसेसिंग, पैरेलल प्रोसेसिंग प्रयुक्त होती है, जिसके द्वारा किसी भी कार्यों को टुकड़ों में विभाजित किया जा सकता है तथा कई व्यक्ति एक साथ अलग-अलग कार्य कर सकते हैं। इसका उपयोग एनिमेटेड ग्राफिक्स, परमाणु अनुसंधान इत्यादि में किया जाता है दोस्तों। पेस सीरीज के सुपर COMPUTER जैसे डीआरडीओ हैदराबाद तथा अनुपम सीरीज के COMPUTER बारक यानी भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर के द्वारा विकसित किया गया था। उदाहरण है क्रे वन। ठीक है, तो ये हमने सेकंड चैप्टर है इसकी थ्योरी यहाँ पे पढ़ ली है बहुत अच्छे से। उम्मीद करता हूं आपको पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक जरूर करें दोस्तों और चैनल को SUBSCRIBE करने इसी प्रकार के हमारे इस वीडियोज को देखते रहने के लिए प्लेलिस्ट हमने बना दी है, वहां पे जाके आपको COMPUTER की सारी क्लासेस मिल जाएंगे दोस्तों। ठीक है, तो अब हम डिस्कस करने वाले हैं इसके एमसीक्यू। जो आपने पढ़ा है उसी संबंधित अभी क्वेश्चन आएंगे, तो इसको मिस बिल्कुल नहीं करना है। वीडियो को पूरा देखिए क्योंकि यहीं से आपका COMPUTER का सेकंड टॉपिक यहाँ पे क्लियर हो जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों लेते हैं पहला सवाल। पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर है कि पहला गणन यंत्र यानी कैलकुलेटिव डिवाइस पहला कौन सा था? तो हम पढ़ चुके हैं दोस्तों कैलकुलेटर, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर आ जाएगा। दूसरा सवाल है कि पैकमैन, अभी अभी हमने पढ़ा दोस्तों पैकमैन COMPUTER का विकास स्पेशल गेम के लिए किया गया, तो यहां पे आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए दोस्तों। कह रहा है कि किसने पहला मैकेनिकल कैलकुलेटर का निर्माण किया था? पहले मैकेनिकल कैलकुलेटर का जो निर्माण है दोस्तों वो किसने किया? तो हम पढ़ चुके हैं जे ब्लेज पास्कल। ठीक है, 1645 के फ्रांस के मैथमेटिशियन ब्लेज पास्कल ने मैकेनिकल COMPUTER का यानी कैलकुलेटर का विकास किया, जिसे पास्कलाइन भी कहा जाता है। किसने पंच कार्ड का आरंभ किया? पंच कार्ड का आरंभ किसने किया दोस्तों? तो राइट आंसर आ जाएगा यहां पे ऑप्शन नंबर ई, इनमें से कोई नहीं। ठीक है, पंच कार्ड का प्रयोग है वो दोस्तों प्राचीन इतिहास में किया जाता था, जब यहां पे हम अबेक्स का प्रयोग करते थे। ठीक है दोस्तों, अगला सवाल है कि वह COMPUTER जिसका निर्माण प्रथम पीढ़ी COMPUTER से पहले हुआ था, वह COMPUTER जिसका निर्माण पहली पीढ़ी के COMPUTER से पहले हुआ था वो कौन सा है दोस्तों? तो वो है दोस्तों आपका इलेक्ट्रिकल COMPUTER. ठीक है दोस्तों, इलेक्ट्रिकल एनियक हम पढ़ चुके हैं ना, एनियक, तो एनियक का विकास प्रथम पीढ़ी के COMPUTER से पहले हो चुका था दोस्तों। अगला सवाल है कि एनालॉग COMPUTER क्या है? तो एनालॉग COMPUTER क्या है दोस्तों? एक यंत्र जो भौतिक राशि जो लगातार बदलती रहती है वैसे डाटा पर कार्य करता है। यह एक अर्थमेटिकल हाई लैंग्वेज भाषा है, लो लैंग्वेज पर ये कम्युनिकेट करता है, या ये सभी। तो दोस्तों एनालॉग जो COMPUTER है ये निम्न स्तर पर संप्रेषित करता है, कम्युनिकेट करता है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट आंसर आ जाएगा। अगला सवाल है कि इनमें से कौन पीसी की सही व्याख्या करता है, यानी पीसी क्या है? सभी स्टाफ के लिए स्वतंत्र COMPUTER है, हर स्टाफ के लिए उपलब्ध पर्सनल COMPUTER जिसका डाटा लेयर सिस्टम से प्राप्त उसके और स्व उत्पादित में वर्धित कर सके, और पेंटियम द्वारा निर्मित COMPUTER है, या ये सभी है। तो यहाँ पे दोस्तों राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ये सारे के सारे ही पीसी के बारे में सही बातें हैं कि ये सभी स्टाफ के लिए स्वतंत्र। पीसी क्या होता है भाई? छोटा जो हमारे डेस्कटॉप में यूज कर रहे हैं वो क्या है? पीसी तो बोलते हैं वो। तो हर स्टाफ के लिए अलग COMPUTER, स्टोरेज की क्षमता अलग अलग है, पेंटियम द्वारा निर्मित COMPUTER है, तो ये सभी है दोस्तों। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर आठ है कि लैपटॉप क्या है? तो लैपटॉप क्लिनिकल प्रयोगशाला में उपयुक्त COMPUTER है, कॉम्पैक्ट द्वारा निर्मित COMPUTER है, छोटे हल्के COMPUTER जो COMPUTER सूटकेस में आ सके। तो देखिए दोस्तों आठ का जो सही आंसर आएगा ऑप्शन नंबर डी।
भाई मेडिकल मेडिकल में प्रयोग करते हैं ना, क्लिनिकल प्रयोग के लिए प्रयोग कर सकते हैं। कॉम्पैक्ट द्वारा निर्मित COMPUTER है, बिल्कुल सही है। और छोटे हल्के COMPUTER जो सूटकेस में भी आ सकते हैं, तो यहाँ पे आएगा option number C, so D, सारे के सारे यहाँ पे लैपटॉप की विशेषताएं हैं। अगला सवाल है दोस्तों, सुपर COMPUTER क्या है? तो एक साथ बहुत सारे प्रयोक्ताओं के डाटा प्रोसेस करता है। यह तीव्र और महंगी COMPUTER सिस्टम है, बड़े संगठनों में इसका प्रयोग किया जाता है। बिल्कुल दोस्तों, ये सारी की सारी बातें यहाँ पे क्या है दोस्तों, बिल्कुल सही हैं। अगला सवाल है कि इनमें से कौन सा सही नहीं है? नोटबुक COMPUTER हल्का तथा नोटबुक के सदृश दिखता है, ठीक है, तो ये बिल्कुल सही बात है। पोम्प पोमटॉप COMPUTER हल्का तथा जेब पॉकेट में आ सकता है, ये बात यहाँ पे क्या है दोस्तों, गलत है, ठीक है। पोमटॉप COMPUTER को पायो COMPUTER भी कहा जाता है, बिल्कुल सही है। सुहावा पोर्टेबल COMPUTER को डेस्कटॉप पीसी और दूसरे COMPUTER से जोड़ा सकता है, बिल्कुल सही है दोस्तों। यहाँ पे राइट आंसर इस सवाल का आ जाएगा, कौन सा सही नहीं है वो यहाँ पे आंसर है option number B, palmtop computer हल्के नहीं होते हैं और जेब में भी नहीं आ सकते हैं। अगला सवाल है दोस्तों, COMPUTER की बुनियादी संरचना, बेसिक आर्किटेक्चर का विकास किसने किया? COMPUTER की बुनियादी संरचना का विकास दोस्तों हम सभी जानते हैं चार्ल्स बेबेज के द्वारा किया गया, COMPUTER के फादर इनको कहा जाता है। निम्न में से कौन सबसे बड़ा, सबसे तेज और सबसे महंगा COMPUTER है? तो हम सभी जानते हैं दोस्तों सबसे बड़ा, सबसे तेज और सबसे महंगा जो COMPUTER है वो कौन सा है दोस्तों? सुपर COMPUTER. सामान्य रूप से प्रयुक्त किया जाने वाला COMPUTER कौन सा है दोस्तों? सामान्य जनरल पर्पज के लिए जो प्रयोग किया जाने वाला COMPUTER है वो कौन सा है? तो राइट आंसर आ जाएगा दोस्तों digital computer, option number B. अगला सवाल है कि क्रे वन क्या है? तो क्रे वन हम सभी जानते हैं, अभी अभी थोड़ी देर पहले हमने पढ़ा है। क्रे वन क्या है दोस्तों? सुपर COMPUTER है। करे क्या है? एक सुपर COMPUTER है। डीआरडीओ संस्थान अंतरिक्ष में इसका प्रयोग किया जाता है, हम पढ़ चुके हैं। पांचवी पीढ़ी के COMPUTER की विशेषता क्या है दोस्तों? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, कृत्रिम वृद्धि जो है, कृत्रिम बुद्धि, यहाँ पे वृद्धि नहीं है दोस्तों, कृत्रिम बुद्धि आएगा। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट आंसर आएगा। और एक और विशेषता दोस्तों, लेकिन एक गलत है दोस्तों ऑप्शन यहाँ पे, कृत्रिम बुद्धि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आएगा, ना कि कृत्रिम वृद्धि, वृद्धि नहीं होती दोस्तों। तो यहाँ पे आएगा ऑप्शन नंबर ए, घर घर इसका प्रयोग किया जाता है। ऐसे COMPUTER जो पोर्टेबल हैं तथा यात्रा करने वाले यूजर के लिए सुविधाजनक होते हैं, उनको क्या कहते हैं दोस्तों? उनको हम कहते हैं लैपटॉप। अगला सवाल है कि COMPUTER में आईसी चिप के उत्पादन में निम्नलिखित में से किसकी आवश्यकता पड़ी? तो आईसी चिप है दोस्तों किसकी बनी होती है? सिलिकॉन की। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर आ जाएगा। अगला सवाल है दोस्तों, मल्टी प्रोग्रामिंग का प्रयोग किस पीढ़ी के COMPUTER में किया गया? मल्टीपल प्रोग्रामिंग का जो प्रयोग है वो किस पीढ़ी में किया गया? तो राइट आंसर आ जाएगा दोस्तों तीसरी पीढ़ी में। तीसरी पीढ़ी में दोस्तों आईसी चिप जब आई, ट्रांजिस्टर के स्थान पे जब आईसी चिप आई तो मल्टी प्रोग्रामिंग का भी यहाँ पे विकास हुआ। हार्डवेयर सॉफ्टवेयर यहाँ पे अलग-अलग कर दिए गए यूजर के अकॉर्डिंग दोस्तों।
अगला सवाल है कि मेन फ्रेम COMPUTER के लिए मल्टिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम कहाँ बनाया गया? मेन फ्रेम COMPUTER के लिए मल्टिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम कहाँ बनाया गया? तो राइट आंसर आ जाएगा दोस्तों option number D, punch card machine द्वारा। सॉरी, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे आएगा दोस्तों, बेल प्रयोगशाला, बेल प्रयोगशाला के द्वारा यहाँ पे बनाया गया। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी दोस्तों, चार्ल्स बेबेज के प्रथम मैकेनिकल COMPUTER को किस नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों चार्ल्स बेबेज के प्रथम इलेक्ट्रॉनिक COMPUTER को, मैकेनिकल COMPUTER को किस नाम से जाना जाता है हम पढ़ चुके हैं। तो यहाँ पे जो आंसर आएगा ऑप्शन नंबर ई आएगा कि इनमें से कोई नहीं। एक्चुअल आंसर क्या है वो आप हमें कमेंट सेक्शन में बताएंगे, क्योंकि आपने ये क्लास अब तक देख रही है दोस्तों आप भी। अगला सवाल है दोस्तों, विश्व का सबसे पहला सुपर COMPUTER कब बना? विश्व का सबसे पहला सुपर COMPUTER दोस्तों उन्नीस सौ छिहत्तर में बना। विश्व का सबसे पहला सुपर COMPUTER उन्नीस सौ छिहत्तर में बना दोस्तों। अगला सवाल है कि व्यक्तिगत तौर पर किस COMPUTER का प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों पर्सनली हम माइक्रो COMPUTER का प्रयोग करते हैं। अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से COMPUTER का जनक किसे कहा जाता है? चार्ल्स बेबेज को। भारत में निर्मित पहला COMPUTER कौन सा है दोस्तों? सिद्धार्थ है, हम पढ़ चुके हैं थोड़ी देर पहले। सबसे तेज COMPUTER कौन सा होता है दोस्तों? सुपर COMPUTER होता है। भारत में निर्मित परम COMPUTER किस प्रकार का उपयोग, अ, COMPUTER है दोस्तों? तो जो परम COMPUTER है वो एक प्रकार का सुपर COMPUTER है दोस्तों, ठीक है। अगला सवाल है कि पूर्व में फोर्ट्रॉन के साथ कार्य करने वाले COMPUTER किस युग के थे? पूर्व में फोर्ट्रॉन के साथ कार्य करने वाले COMPUTER किस युग के COMPUTER थे? तो पूर्व का मतलब यहाँ पे दोस्तों नॉर्थ, जो ईस्ट के है, यूरोप है, यूरोप अमेरिका है, वहां पे फोर्ट्रॉन, फोर्ट्रॉन क्या है दोस्तों? लैंग्वेज है, कोबोल और फोर्ट्रॉन लैंग्वेज। इन लैंग्वेज का विकास किस पीढ़ी में हुआ? अगर आपको ये पता है तो आप इसका आंसर दे देंगे। तो राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी, दूसरी पीढ़ी में कोबोल और फोर्ट्रॉन भाषा का विकास हो चुका था, ठीक है भाई। तो दूसरी पीढ़ी में आएगा यहाँ पे आंसर। अगला सवाल है कि माइक्रो प्रोसेसर चौथी पीढ़ी में हम पढ़ चुके हैं। टेली प्रोसेसिंग और टाइम शेयरिंग का विकास तीसरी पीढ़ी में हम पढ़ चुके हैं, ठीक है। तीसरी पीढ़ी में दोस्तों टाइम शेयरिंग और टेली प्रोसेसिंग का विकास हो चुका था आईसी चिप आने के साथ ही। अगला सवाल है दोस्तों, गणना संयंत्र एबैक्स का आविष्कार किस देश में हुआ? तो अबैक्स का आविष्कार चीन में हुआ, हम पढ़ चुके हैं दोस्तों। प्रथम पीढ़ी के COMPUTER में क्या दोष था दोस्तों? तो जो पहली पीढ़ी के COMPUTER थे दोस्तों, क्या आकार में छोटे थे? नहीं, आकार में बड़े थे। उष्मा की उत्पत्ति नहीं होती थी, ये भी गलत है। आकार में बड़े थे, उष्मा की अत्यधिक, अ, मतलब उत्पादन होता था, जिसके लिए ठंडा करने के लिए एसी का प्रयोग करना पड़ता था। तो यहां पे आएगा ऑप्शन नंबर बी, कि आकार वहां पे क्या था उनका बड़ा था।
तीसरी पीढ़ी के COMPUTER में मुख्य घटक क्या था दोस्तों? तीसरी पीढ़ी में दोस्तों हम सभी जानते हैं क्या आया, इंटीग्रेटेड सर्किट। पहली पीढ़ी में अबैक्स था, दूसरे वैक्यूम ट्यूब थे दोस्तों पहली पीढ़ी में, दूसरे में ट्रांजिस्टर आया, तीसरे में आईसी चिप, चौथे में माइक्रो प्रोसेसर और पांचवी में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। कार्य पद्धति के आधार पर COMPUTER कितने प्रकार के हैं? तो दोस्तों कार्य पद्धति के आधार पर स्पेशल पर्पज और जनरल पर्पज के आधार पर COMPUTER हैं, और दूसरा है वर्क सिस्टम के आधार पर, तो तीन प्रकार के, डिजिटल, एनालॉग और हाइब्रिड। तो यहाँ पे कार्य पद्धति के आधार पे पूछा गया है, तो यहाँ पे राइट आंसर आ जाएगा option number E, digital, analogue और हाइब्रिड। क्योंकि हाइब्रिड इस ऑप्शन में नहीं है तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ई के साथ जाना पड़ेगा, ए और बी दोनों। अगला सवाल है दोस्तों, खालिस्तान सुपर चिप का प्रयोग मिनी COMPUTER में लगाने से वह सुपर मिनी COMPUTER बन जाता है। कौन सी चिप का प्रयोग, सुपर चिप का प्रयोग मिनी COMPUTER में लगाएं तो वह भी सुपर COMPUTER बन जाएगा दोस्तों। तो ये संख्या आपको याद रखनी है, अस्सी तीन सौ छियासी, ये चिप का नंबर है अस्सी तीन सौ छियासी। सुपर चिप का प्रयोग करने पर मिनी COMPUTER भी सुपर COMPUTER बन जाते हैं दोस्तों। अगला सवाल है कि टेलीविजन के आकार का COMPUTER, टेलीविजन के आकार का जो COMPUTER है निम्नलिखित में से कौन सा है? तो राइट आंसर आ जाएगा दोस्तों माइक्रो COMPUTER टेलीविजन के आकार के होते हैं, जैसे मॉनिटर जैसा होता है हम देखते हैं। अगला सवाल है कि माइक्रो COMPUTER की क्षमता कितनी है? तो दोस्तों माइक्रो COMPUTER की जो क्षमता है वो है एक लाख गणनाएं प्रति सेकंड, एक लाख एक्टिविटीज प्रति सेकंड माइक्रो COMPUTER की स्पीड है दोस्तों। अगला सवाल है कि आईमैक एक प्रकार का क्या है? तो आईमैक क्या है दोस्तों? एक प्रकार का मशीन है, ठीक है, मशीन है। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है कि एनालिटिक इंजन का निर्माण किसके द्वारा किया गया? एनालिटिक इंजन का आविष्कार दोस्तों चार्ल्स बेबेज के द्वारा किया गया और इसी के आधार पर, इसी कंसेप्ट का प्रयोग करते हुए अन्य COMPUTER बनाए गए और इसीलिए चार्ल्स बेबेज को फादर ऑफ COMPUTER कहा जाता है। निम्नलिखित में से कौन से COMPUTER की मुख्य विशेषता होती है? फाइल, गेम, गति, सीडी और फ्लॉपी। तो दोस्तों ये जो अन्य चीजें हैं ये मेमोरी की विशेषताएं हैं और गेम एक सॉफ्टवेयर प्रोग्राम हम कह सकते हैं, एप्लीकेशन कह सकते हैं। तो COMPUTER की जो विशेषता है वो क्या है दोस्तों, यहाँ पे स्पीड। उनतालीस का आंसर आएगा सी। वीडियो को LIKE करें, SHARE करें, चैनल को SUBSCRIBE करें, इसी प्रकार हमारे साथ लगातार जुड़े रहने के लिए दोस्तों। अगला सवाल है, प्रथम पीढ़ी के COMPUTER में मुख्य इलेक्ट्रॉनिक घटक क्या था? तो पहली पीढ़ी में दोस्तों वैक्यूम ट्यूब का प्रयोग होता था। आकार के आधार पर COMPUTER के कौन से प्रकार नहीं है? तो दोस्तों ऑप्टिकल COMPUTER नहीं होता है, ठीक है, माइक्रो होता है, मेन फ्रेम होता है, मिनी होता है, सुपर मिनी होता है, लेकिन ऑप्टिकल COMPUTER नहीं होता है दोस्तों। अगला सवाल है कि अंकीय COMPUTER खालिस्तान गणनाएं प्रति सेकंड करता है। तो दोस्तों अंकीय जो COMPUTER है वो करोड़ों गणनाएं प्रति सेकंड करता है, हम पढ़ चुके हैं। अगला सवाल है कि सुपर मिनी COMPUTER में कितनी संकीर्णियां प्रति सेकंड समाहित होती हैं? तो दोस्तों सुपर मिनी COMPUTER में पांच लाख कैलकुलेशन प्रति सेकंड के आधार पर इनकी स्पीड होती है। अगला सवाल है कि माइक्रो COMPUTER में जो नहीं आते हैं उनका नाम क्या है? तो गृह COMPUTER, व्यक्तिगत computer, लैपटॉप COMPUTER, एना एटॉमिक COMPUTER. तो एटॉमिक COMPUTER दोस्तों ये सुपर COMPUTER हो जाते हैं, तो ये माइक्रो COMPUTER में नहीं आते हैं। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला सवाल है दोस्तों, सर्वप्रथम पंच कार्ड का प्रयोग किसने किया था? तो दोस्तों सबसे पहले पंच कार्ड का जो प्रयोग है जोसेफ मैरी ने किया था, ऑप्शन नंबर डी। अगला सवाल है कि COMPUTER का पितामह किसे कहा जाता है? चार्ल्स बेबेज को। COMPUTER के विकास में सर्वाधिक योगदान किसने दिया है दोस्तों? तो राइट आंसर आएगा वोन न्यूमैन ने। फादर ऑफ COMPUTER है चार्ल्स बेबेज हैं, लेकिन COMPUTER के विकास में सबसे ज्यादा योगदान है वोन न्यूमैन ने दिया है, option number D right answer आएगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। कहला कि पहला अंकीय COMPUTER ब्लूप्रिंट के विकास में सर्वाधिक योगदान किसने दिया? पहले अर्थमेटिकल यानी न्यूमेरिकल जो COMPUTER था उसके ब्लूप्रिंट के विकास में सर्वाधिक योगदान किसने किया? तो राइट आंसर आ जाएगा चार्ल्स बेबेज। सर्वप्रथम आधुनिक COMPUTER की खोज कब हुई? सबसे पहले आधुनिक COMPUTER की खोज है वो कौन से वर्ष हुई दोस्तों? तो हम सभी जानते हैं ऑप्शन नंबर ए 1946, पहली पीढ़ी के कंप्यूटरों की बात हो रही है। तो सर्वाधिक सर्वप्रथम आधुनिक COMPUTER की खोज है 1946 में हुई दोस्तों। अगला सवाल है कि इंटीग्रेटेड सर्किट आईसी चिप का विकास किसके द्वारा किया गया? जेएस किल्बी के द्वारा। आईसी चिप किस तरह की परत होती है दोस्तों? सिलिकॉन की परत होती है। चुंबकीय डिस्क पर किस प्रकार की परत होती है दोस्तों? तो हम पढ़ चुके हैं, चुंबकीय डिस्क पर आयरन ऑक्साइड की परत चढ़ी होती है। ठीक है, अगला सवाल है कि सर्वाधिक शक्तिशाली COMPUTER कौन सा है? तो दोस्तों सुपर COMPUTER सर्वाधिक शक्तिशाली COMPUTER होते हैं। डिजिटल COMPUTER किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो डिजिटल COMPUTER दोस्तों गणना के सिद्धांत पर कार्य करता है। अगला सवाल है कि सुपर COMPUTER अन्य कंप्यूटरों से किस संदर्भ में भिन्न होते हैं? सुपर COMPUTER अन्य कंप्यूटरों से किस प्रकार अधिक होते हैं, मतलब अलग हैं। बहुत अधिक कीमत है, बिल्कुल सही बात है। वातानुकूलन की समस्या बिल्कुल नहीं है। परिकलन क्षमता और समृद्धि वृद्धार ये भी सही है। बहुआयामी उपयोग, तो मेन जो चीज है वो है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी कि भाई इस परिकलन जो एग्जीक्यूशन की क्षमता है वो बहुत ज्यादा होती है और स्टोरेज करने की क्षमता भी बहुत ज्यादा होती है। अगला सवाल है कि आधुनिक डिजिटल COMPUTER में किस पद्धति का प्रयोग किया जाता है? तो हम सभी जानते हैं बाइनरी सिस्टम का प्रयोग किया जाता है।
भारत में विकसित परम सुपर COMPUTER का विकास किस संस्था ने किया? तो भारत में विकसित तो परम सुपर COMPUTER है उसका विकास कौन सी संस्था ने किया? तो राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए सीडैक। सीडैक ने विकास किया दोस्तों परम सुपर COMPUTER का। अगला सवाल है दोस्तों, आईसी एकीकृत जो परिपथ है, इंटीग्रेटेड सर्किट है, के आविष्कार में किस पीढ़ी में जन्म लिया? तो आईसी चिप दोस्तों हम तीसरी पीढ़ी में जन्म ले चुकी है ये। चौथी पीढ़ी में क्या आया था दोस्तों? माइक्रो प्रोसेसर आया था। ठीक है, तो यहां पे क्या आएगा दोस्तों? वरद एकीकृत परिपथ। ठीक है, option number B micro processor. अगला सवाल है कि एक छोटे सिलिकॉन चिप पर ट्रांजिस्टरों और अन्य इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों के साथ पूर्ण इलेक्ट्रॉनिक सर्किट को क्या कहते हैं? एक छोटे सिलिकॉन चिप पर ट्रांजिस्टरों और अन्य इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों के साथ पूर्ण इलेक्ट्रॉनिक सर्किट को क्या कहा जाता है? राइट आंसर आएगा दोस्तों इंटीग्रेटेड सर्किट। सिलिकॉन चिप कौन सी होती है? आईसी चिप, तो यही आंसर आ जाएगा। कह रहा है कि कौन सा डिवाइस उपकरण हाथ पकड़ या हैंड हेल्ड ऑपरेटिंग सिस्टम का इस्तेमाल करता है? तो दोस्तों हैंड हेल्ड ऑपरेटिंग सिस्टम का जो प्रयोग करता है वो है आपका पीडीए। अगला सवाल है कि कोई COMPUTER एनालॉग डाटा को पहचानने और समझने के लिए किसका प्रयोग करता है? तो कोई COMPUTER एनालॉग डाटा को पहचानने और समझने के लिए जो प्रयोग करता है वो है डिकोड किया जाना होगा, यानी डिकोड मशीनी भाषा में बदला जाना पड़ेगा। यूजर ने जो इनपुट किया है उसको डिकोड करते हैं, मशीन अनुवादन में बदलते हैं दोस्तों। अगला सवाल है दोस्तों, सुपर COMPUTER मेन फ्रेम कंप्यूटरों से आकार और प्रोसेसिंग क्षमता में छोटे होते हैं, अधिकांश घरों में होते हैं, यह तो बिल्कुल नहीं है। हजारों माइक्रो प्रोसेसर होते हैं, बिल्कुल सही है। उनकी कंप्यूटिंग क्षमता की कमी के कारण नहीं भाई, कंप्यूटिंग क्षमता, एजुकेशन क्षमता तो बहुत ज़्यादा होती है। लैपटॉप के आकार के होते हैं, बिल्कुल नहीं। मेन फ्रेम कंप्यूटरों से तो बहुत ज़्यादा बड़े होते हैं, तो यहाँ पे आएगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। कह रहे कि निम्नलिखित में से सबसे तेज कौन सा COMPUTER है? सॉरी COMPUTER नहीं, कौन सा है सबसे तेज? सीडी रोम, रैम, रजिस्टर और कैच। तो दोस्तों दिए गए ऑप्शंस के अकॉर्डिंग यहाँ पे जो रजिस्टर होते हैं वो सबसे तेज मेमोरी की डिवाइस होते हैं। अगला सवाल है कि किसने पहला इलेक्ट्रॉनिक COMPUTER एनियक को बनाया था? तो दोस्तों एनियक को जो बनाने का जो श्रेय है वो जाता है एस्कर्ट और जॉन मोसले को। अगला सवाल है कि इनमें से कौन सी COMPUTER की पहली पीढ़ी है? तो दोस्तों पहली पीढ़ी में हमने एनियक का प्रयोग किया, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही आंसर आ जाएगा। अगला सवाल है कि अंकीय संगणक न्यूमेरिकल COMPUTER द्वारा डाटा और प्रोग्राम को सांकेतिक शब्दों में बदलने के लिए किस प्रणाली का प्रयोग किया जाता है? तो जो प्रणाली है दोस्तों बाइनरी सिस्टम है। और विश्व के पहले सुपर COMPUTER का नाम क्या है दोस्तों? तो विश्व के पहले सुपर COMPUTER का नाम है सी डी सी छियासठ सौ। सी डी सी छियासठ सौ विश्व का पहला सुपर COMPUTER था। ठीक है दोस्तों, तो ये थी हमारा चैप्टर नंबर दो COMPUTER का, जिसमें हमने COMPUTER के विकास के बारे में समझा दोस्तों। वीडियो को LIKE करें, SHARE करें, चैनल को SUBSCRIBE करें दोस्तों। और प्लेलिस्ट हमने बना दी है, बाद में भी आप इन क्लासेस को देखकर जल्दी से अपना रिवीजन कर सकते हैं। LUCENT की सीरीज चली हुई है, पहले हम थ्योरी पढ़ते हैं, उसके बाद एमसीक्यू हम करते हैं। उम्मीद करता हूं वीडियो और क्लास आपको पसंद आया होगा, समझ में आया होगा। वीडियो को LIKE करें, SHARE करें, चैनल को SUBSCRIBE करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, गुड बाय।